सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना।
हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost चैनल में आप सब लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम एक बहुत ही बेहतरीन और सुपर फंगल इन्फेक्शन को दूर करने के लिए, फंगस की समस्या को दूर करने के लिए, साथ ही एक्जिमा जैसी समस्या को दूर करने के लिए एक बहुत ही बेहतरीन और ज़बरदस्त क्रीम का रिव्यू करेंगे। तो दोस्तों, बने रहे हमारे साथ इस वीडियो में शुरू से अंत तक और इस वीडियो का फ़ायदा उठाएं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना गवाते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि दोस्तों, आपको स्क्रीन पे एक छोटा सा प्लास्टिक का ट्यूब दिख रहा है जो कि है एल्ट्रिक्स क्रीम, जो कि 40 ग्राम के पैक में आता है। बात करें दोस्तों इसकी कंपनी की, तो ये माइक्रो लैब्स लिमिटेड कंपनी द्वारा इस प्रोडक्ट को मार्केट में बेचा जाता है और फॉर एक्सटर्नल यूज ओनली होता है ये क्रीम। बात करें दोस्तों इसकी कंपोजिशन की, तो दोस्तों इसमें लुलु, Luliconazole Cream इसमें है 1%, यानी कि Luliconazole साल्ट 1% डाला गया है। बात करें दोस्तों इसकी Price की, तो ये आपको दो सौ पचास रुपये के आसपास किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाता है। अब बात करें दोस्तों इसके एल्ट्रिक्स क्रीम के फ़ायदे की, तो दोस्तों अगर आपको पुराना सा पुराना दांत, खाज, खुजली, दिनाय की समस्या है जो कि जल्दी ठीक नहीं हो रहा है, आपने काफ़ी पैसे बर्बाद कर दिए अपने ट्रीटमेंट में, या अच्छी से अच्छी क्रीम लगा के या अच्छी से अच्छी दवा खा के, जो कि आपका फंगल इन्फेक्शन दूर नहीं हो रहा है, यानी कि दांत, खाज, खुजली, दिनाय ठीक नहीं हो रहा है और वो काफ़ी धीरे धीरे करके पुराना होते जा रहा है और उसमें ईचिंग की समस्या बहुत ज़्यादा है, तो दोस्तों उन कंडीशन में एक बार ज़रूर इस एल्ट्रिक्स क्रीम का उपयोग करें। दोस्तों इसका गजब का रिजल्ट मिलता है। मात्र 2 से 3 दिन के अंदर ये आपके पुराने से पुराने दांत, खाज, खुजली, दिनाय को जड़ से ख़त्म करने में मदद करता है। लेकिन दोस्तों जब आप इस क्रीम का इस्तेमाल करें तो 15 से 20 दिन कंटिन्यू इस्तेमाल कर लें सही हो जाने के बाद भी, क्योंकि दोस्तों जब हमारा फंगल इन्फेक्शन ठीक होने लगता है तो हम थोड़ा सा लापरवाही कर देते हैं और थोड़ा बहुत ही फंगल इन्फेक्शन रह जाता है और उसी दौरान हम अपना ट्रीटमेंट बंद कर देते हैं या जो क्रीम लगाते हैं वो बंद कर देते हैं या फंगल इन्फेक्शन की जो दवा खाते हैं वो बंद कर देते हैं, जिससे दोस्तों फंगल इन्फेक्शन फिर दोबारा पनपने लगता है और धीरे धीरे करके वह जटिल हो जाता है जो कि जल्दी ठीक नहीं होता और हम लाखों रुपए अपने फंगल इन्फेक्शन पे बर्बाद कर देते हैं। तो दोस्तों ऐसी गलती ना करें कभी भी। कोई भी फंगल इन्फेक्शन का अगर आप ट्रीटमेंट करवाते हैं तो उसे कंटिन्यू करें जितने दिन तक आपके डॉक्टर ने बोला है, और सही हो जाने के बाद भी 10 से 15 दिन लगातार उस ट्रीटमेंट को चालू रखें।
तो चलिए दोस्तों, बात करें इस एल्ट्रिक्स क्रीम को किस तरह से इस्तेमाल करना है और कौन से लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसे बड़े हों या बच्चे, दोनों लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, इसे क्या करना है, आपको जहाँ पे दांत, खाज, खुजली, दिनाय की समस्या है उस जगह को पहले अच्छी तरह से वॉश करना है, उसके बाद ड्राई करना है। उस इफेक्टेड एरिया पे इस क्रीम को थोड़ा सा निकाल कर उस पे लगाना है। लगाने के बाद दोस्तों अच्छी तरह से उंगलियों के सहारे उसे मिला दें और उसे कुछ घंटे छोड़ दें ताकि हवा के संपर्क में आके वो क्रीम स्किन में अच्छी तरह से सूख जाए और स्किन सोख लें। उसके बाद दोस्तों उसे उसी तरह से छोड़ दें। और दोस्तों इस एल्ट्रिक्स क्रीम को आपको सुबह शाम कंटिन्यू लगाना रहता है और हफ्ते से दस दिन आप इसका कंटिन्यू इस्तेमाल कर सकते हैं। बात करें दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट की, तो दोस्तों इसमें देख लीजिए कि एक साल्ट पड़ा हुआ है जो कि है Luliconazole. अगर इस Luliconazole से आपको एलर्जी है तो उन कंडीशन में इस क्रीम का इस्तेमाल ना करें। दोस्तों इसकी क्रीम जिन लोगों की स्किन पे ये क्रीम सूट नहीं करता उन्हें निम्न समस्याएं देखी जाती हैं, जैसे कि चेहरे स्किन पे लालिमा या खुजलाहट होना या धब्बे पड़ जाना। तो इस तरह के कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं जो कि सभी लोगों को नहीं होता। तो ये था दोस्तों एल्ट्रिक्स क्रीम के बारे में सब कुछ। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। आपके मन में कोई प्रश्न या सुझाव हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।